एक लोमड़ी जिसने एक निर्दोष भालू को धोखा दिया। कुछ समय पहले एक जंगल में एक लोमड़ी थी, बहुत चालाक थी। एक दिन वो भोजन की तलाश में इधर उधर फिर रही थी। कुछ दूर उसे एक भालू दिखाई देता है। फिर वहां लोमड़ी, फिर वो लोमड़ी अपने मन में सोचती है, मुझे भोजन की तलाश करने की ज़रूरत नहीं, आज इस भालू से ही भोजन मंगवाऊंगी। वो ये सोच ही रही थी कि तभी वहां भालू आता है। दोस्त, आजकल की दुनिया बहुत खराब है, लगता है किसी में भी दया और करुणा बची ही नहीं है। क्या हुआ दोस्त, क्यों चिंता कर रहे हो? क्या बताऊं, दो दिन से मेरी तबीयत बहुत खराब है, बहुत कमजोरी भी लग रही है, खाने को खाना नहीं है, पर कोई मेरी परवाह ही नहीं करता। अरे अरे, तुम चिंता ना करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भोजन लेकर आता हूँ, तुम यहीं रुको, जल्दी से वापस आना, मुझे बहुत भूख लगी है यार। हाँ हाँ ठीक है। ये बोलकर भालू वहां से जाता है। फिर कुछ समय बाद भोजन लेकर वापस आता है। दोस्त ये लो, तुम्हारे लिए भोजन लाया हूँ, खा लो, जल्दी ही ठीक हो जाओगी। धन्यवाद दोस्त, तुम मेरे लिए इतना कष्ट उठाकर भोजन ले आए, तुम ही मेरे सच्चे दोस्त हो। ये तो मेरा कर्तव्य है, पहले थोड़ा खा लो फिर बातें करेंगे। लोमड़ी जल्दी से भोजन खाकर कहती है, दोस्त कुछ समय पहले पुराना मित्र मुझसे मिलकर गया है। उसका मानना है कि अगर मैं एक हफ्ते के लिए khargosh का मांस खाऊंगा तो जल्दी ही ठीक हो जाऊंगा, पर मेरे लिए khargosh का शिकार करेगा ही कौन? चिंता ना करो यार, जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते मेरी गुफा में रहो, मैं ही तुम्हें दिन में khargosh का भोजन लाकर दूंगा। चलो चलता हूँ। इस तरह भालू लोमड़ी के साथ अपनी गुफा में जाता है। दोस्त, यही मेरी आलीशान गुफा है, यहाँ तुम आराम से रहो, तुम्हें किसी भी तरह की मुश्किल नहीं होगी। मैं अभी जाकर शिकार करके आता हूँ। मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ कि मुझे तुम्हारे जैसा दोस्त मिला। जल्दी khargosh को ले आओ, मुझे बहुत भूख लगी है दोस्त। हाँ हाँ ज़रूर। फिर भालू वहाँ से चला जाता है। उसके बाद लोमड़ी सोचती है, वाह वाह, ये आलीशान गुफा और पसंदीदा भोजन लाने वाला बेवकूफ़ भालू, कितनी अच्छी लाइफ है मेरी, आज से मैं यहीं रहूंगी। इतने में khargosh का मांस लेकर भालू वापस आता है। लोमड़ी आराम से भोजन करती। कुछ दिनों बाद जंगल में khargosh की संख्या कम हो जाती। इसका कारण जानने के लिए महाराज शेर एक सभा का आयोजन करते।
सभा में लोमड़ी भी आती है। दोस्तों, हमारे जंगल से कई khargosh गायब हो रहे हैं। इसका कारण पता नहीं चल रहा है। जो कोई भी उस शिकारी का पता बताएगा उसे एक अच्छा उपहार मिलेगा। ठीक है महाराज। लोमड़ी कुछ देर सोचती है और फिर शेर से कहती है, महाराज मुझे khargosh के शिकारी का पता चल गया है। अच्छा, पता लग गया, बताओ वो कौन है? एक भालू केवल khargosh का शिकार करके खा रहा है। इसी वजह से हमारे जंगल से खरगोशों की संख्या कम हो रही है। एक गुफा में वो भालू रहकर ये सब कुछ कर रहा है। तुरंत मेरे साथ चलकर देख लीजिए। लोमड़ी महाराज शेर को भालू की गुफा दिखाकर वहां से चली जाती। शेर भालू पर हमला कर उसे खत्म कर देता है। फिर महाराज लोमड़ी को अपने सलाहकार के पद पर रख लेता है। आज से तुम मेरे सलाहकार हो। तुम्हारी चालाकी से भालू को हमने पकड़ा है। इसी तरह दुश्मनों पर अपनी नजर रखना। ठीक है महाराज। फिर लोमड़ी वहां से चली जाती है। कुछ दूर जाने के बाद लोमड़ी को khargosh दिखाई देता है। बाप रे, बहुत भूख लगी है, यहाँ कोई नहीं दिख रहा, अभी इस khargosh का शिकार करके खा लेती हूँ। लोमड़ी khargosh का शिकार करके खा रही थी और ये सब बंदर देख लेता है। वो तुरंत ये सब महाराज शेर को बता देता है। अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से हमें धोखा देकर सारे khargosh तुमने खाए हैं। मुझे माफ कर दीजिए महाराज, सच में सारे khargosh मैंने ही खाए थे और मैंने खुद को बचाने के लिए भालू का बलिदान दे दिया। ऐसे गलत काम करने वालों को सजा ही मिलनी चाहिए। फिर महाराज शेर लोमड़ी पर हमला करके उसे मार डालता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि यदि भोले भाले लोगों के साथ कोई चालाकी से धोखा कर देता है तो उसे दंड देना चाहिए और जो भी हमारी सहायता करे उनकी रक्षा करनी चाहिए। काला डायनासोर और ग्रिफिन और नागिन के अंडों की चोरी। एक बार की बात है, एक घना और सुंदर जंगल था। इसी जंगल में एक नाग और नागिन रहते थे। नागिन ने दो अंडे दिए थे। नाग और नागिन अपने आने वाले बच्चों को लेकर बहुत खुश थे। सब कुछ अच्छे से चल रहा था कि एक दिन जंगल में काला डायनासोर आता है, जो बड़ा ही जालिम था और दुष्ट भी। जंगल में आते ही उसकी नजर हिरन और उसके बच्चों पर पड़ती है, जो घास चर रहे थे। डायनासोर झट से हिरन के बच्चों को पकड़ लेता है और हिरन डायनासोर को देखकर घबरा जाती है। अरे डायनासोर, मेरे मेरे बच्चों को छोड़ दो, तुम चाहो तो मुझे खा लो।
अरे ओ हिरन, तू चाहती है कि मैं तेरे बच्चों को छोड़ दूं तो तुझे मेरा एक काम करना होगा।
हाँ, जो तुम कहोगे मैं वो करूंगी, बस मेरे बच्चों को छोड़ दो।
तो जा जाकर नागिन के अंडे चुरा कर ला।
क्या नागिन के अंडे? अरे कई वर्षों बाद नाग और नागिन की जिंदगी में खुशियां आई हैं। मैं उन अंडों को चुराकर उनकी खुशियों को बर्बाद नहीं करूंगी।
तो ठीक है फिर, मैं अपने बच्चों को भूल जा।
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं वो अंडे लाऊंगी, तुम तुम मेरे बच्चों को कुछ मत करना।
ये कहकर हिरन नागिन के पास जाती। वो देखती है कि नाग और नागिन अंडों के पास नहीं है। वो चुपके से उन अंडों को चुरा लेती है और लाकर डायनासोर को देती है। डायनासोर अंडों को देखकर खुश हो जाता है।
मेरा बच्चा कहाँ है?
<laughs> ओ, मुझे बहुत भूख लग रही थी, इसीलिए मैं उसे खा गया।
क्या? अरे ओ राक्षस, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। मैं अभी जाकर नाग और नागिन को सारी बात बताती हूँ।
<laughs> तू जिंदा रहेगी तब तो कुछ बताएगी। और ये कहकर डायनासोर हिरन को भी मार डालता है। ये सब पेड़ पर बैठा बाज देख रहा था। वो तुरंत जाकर सारी बात शेर को बताता है। वहीं दूसरी ओर नाग और नागिन अपने अंडों को ना पाकर बहुत परेशान थे। वो इधर उधर ढूंढने लगते कि तभी वहां शेर और बाज आते। शेर नाग और नागिन को सारी बात बताता है।
क्या काला डायनासोर? हे शिव जी, जिस बात का डर था वही हुआ। उस डायनासोर से मेरे अंडों की रक्षा करना प्रभु।
आखिर ये काला डायनासोर है कौन और इसने तुम्हारे अंडे क्यों चुराए? उस काले डायनासोर के पास कई सारी शैतानी शक्तियां हैं और वो आने वाली पूर्णिमा को नागिन के अंडों को खाकर अपनी शक्तियों को और भी बढ़ाना चाहता है। अगर ऐसा हो गया तो अनर्थ हो जाएगा। अब हम क्या करें? नागिन तुम चिंता ना करो, मैं अभी जाकर तुम्हारे अंडों को लेकर आता हूँ। रुको, मैं भी तुम्हारे साथ आता हूँ। नहीं, तुम यहीं रुको और नागिन का ख्याल रखो।
ये कहकर नाग डायनासोर के पास जाता है।
डायनासोर नाग को देखकर कहता है, अरे नाग तुम यहाँ? लगता है तुम्हें अंडों के बारे में पता चल गया। हाँ सही कहा, अब जल्द उन्हें वापस कर दे वरना मैं तुझे जान से मार डालूंगा।
ये सुनकर डायनासोर जोर जोर से हंसने लगता है।
<laughs> अरे ओ नाग, तू जानता है कि जब तक वो अंडे मेरे पास है तू मेरा कुछ नहीं कर सकता। मेरे पास कई सारी शक्तियां हैं। आने वाली पूर्णिमा को मैं नागिन के अंडों को खाकर और भी शक्तिशाली बन जाऊंगा।
नाग डायनासोर पर हमला करता है और डायनासोर अपनी शैतानी शक्तियों से नाग को एक मूर्ति में बदल देता है। ये सब देख बाज तुरंत नागिन और शेर के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है।
क्या अब हम क्या करें?
उस दुष्ट डायनासोर को मारने में अब तुम ही मेरी मदद कर सकते हो।
अरे जब नाग ही उस दुष्ट डायनासोर को कुछ नहीं कर सकता तो मैं क्या करूंगा?
मैं भला कैसे उसे मार सकता हूँ? उस जालिम ने नागराज को मूर्ति में बदल दिया और मेरे अंडे उसके पास है। मैं चाहकर भी अपनी शक्तियों का प्रयोग उस पर नहीं कर सकती, लेकिन मैं अपनी शक्तियों का इस्तेमाल कर तुम्हें और बाज को एक साथ जोड़ दूंगी, जिससे तुम आसानी से उस दुष्ट का अंत कर सकते हो। पर इसमें खतरा है और इसमें तुम्हारी जान भी जा सकती है। क्या तुम दोनों फिर भी मेरी मदद करोगे? नागिन, अगर मेरी वजह से कई सारे जानवरों का भला हो सकता है तो मैं अपनी जान देने के लिए तैयार हूँ। हाँ नागिन, मैं शेर की बात से सहमत हूँ। मैं भी तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ। नागिन अपनी जादुई शक्तियों से शेर और बाज को एक साथ जोड़ देती। अब शेर और बाज एक साथ जुड़ चुके थे और वो उड़ते हुए डायनासोर के पास जाते। नागिन भी डायनासोर के पास आती है। डायनासोर शेर और बाज को देखकर चौंक जाता है और नागिन से कहता है, <laughs> अरे वाह नागिन, तू मुझे मारने के लिए ये किस अजीब से नमूने को लाई है। वैसे तू चाहे किसी को भी ले आ, मेरी शक्तियों के सामने सब बेकार है। अरे ओ डायनासोर, अपनी ताकत पर इतना घमंड अच्छा नहीं है। अब तू देख कि तेरा क्या हाल होगा। और ये सुनकर डायनासोर को बहुत गुस्सा आता है। वो नागिन पर अपनी शक्तियों का प्रयोग करने ही वाला था कि शेरबाज डायनासोर पर हमला करता है। उन दोनों के बीच जमकर लड़ाई होती है। डायनासोर शेरबाज की शक्तियों के सामने कमजोर पड़ जाता है और मर जाता है। डायनासोर के मरते ही नागराज अपने रूप में आता है। शेरबाज भी अपने अपने रूप में आ जाते हैं। नाग और नागिन अपने अंडों को पाकर खुश होते हैं। वो शेर और बाज का धन्यवाद करते हैं। जंगल में दोबारा खुशियां छा जाती हैं। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अच्छाई के सामने बुराई का अंत होकर ही रहता है और बिना सोचे समझे अनजान लोगों की बातें सुनकर मुसीबत में मत पड़िए।